जब एक माँ अपने बच्चे को जन्म देती है, उस वक्त उसे इतना दर्द होता है जितना हमारे शरीर की 20 हड्डियां टूटने पर होता है। अगर कोई व्यक्ति ज्यादातर अपने नाखून चबाता रहता है तो इसका मतलब है कि वह या तो परेशान है या फिर किसी चिंता में डूबा हुआ है। जब कोई व्यक्ति सच बोलता है तो उसके हाथ ज्यादा हिलते हैं, वहीं अगर कोई व्यक्ति झूठ बोलता है तो वह अपने शरीर में काम गतिविधि करता है। अगर आपको बहुत ज्यादा हंसी आ रही है और आपकी हंसी रुक नहीं रही है तो आप अपने शरीर पर चोंटी नुच सकते हैं, इससे आपकी हंसी बंद हो जाएगी। हमारे हाथ की सबसे ज्यादा संवेदनशील उंगली अंगूठे के बाद वाली उंगली होती है। हमारे होठों की त्वचा तीन से चार परतों से मिलकर बनी होती है, जिसकी वजह से होठों का रंग गुलाबी और लाल नजर आता है। अगर किसी की लंबाई कम है तो इसका 90% मतलब है जिस समय वह व्यक्ति गर्भाशय में था उस समय उसकी मां चिंतित होगी। मनोविज्ञान तथ्य के अनुसार कोई व्यक्ति अगर जरा सी बात पर गुस्सा हो जाता है तो इसका मतलब है वह अपने जीवन में प्यार का महत्व चाहता है। बुद्धिमान लोगों को सामान्य बुद्धि वाले लोगों की तुलना में जल्दी गुस्सा आता है। यदि कोई व्यक्ति हमें अनदेखा करता है तो हमारे शरीर में वह रसायन बनता है जो चोट लगने पर बनता है। अगर किसी व्यक्ति को जरूरत से ज्यादा नींद आती है तो आप समझ सकते हैं कि वह अंदर से परेशानियां उदास है। अगर किसी व्यक्ति को 12 दिन तक ना चलाया जाए तो इससे उसकी मौत हो सकती है। जो लोग नॉनवेज खाना पसंद करते हैं वह अपनी पूरी जिंदगी में लगभग सात हजार से ज्यादा जानवरों को खा चुके होते हैं। एक व्यक्ति अपने पूरे जीवन में जितनी दाढ़ी बनाने में समय लगाती लगाता है, मैं उसके पूरे जीवन के छह महीने होते हैं।
एक शोध के मुताबिक ऐसा माना गया है कि जो व्यक्ति ज्यादा ठंडी डरावने सपने आने की संभावना ज्यादा होती है। अगर आपको नींद कम आती है और सर में दर्द होता है तो इसका मतलब है कि आप अपना ज्यादातर समय कंप्यूटर के मोबाइल पर बिता रहे हैं। कंप्यूटर की रेडिएशन के कारण अक्सर सर में दर्द और नींद कम आने की समस्या होती है। जो व्यक्ति ज्यादा खाना खाते हैं उनकी सोचने की और सुनने की शक्ति कम हो जाती है। दुनिया में ज्यादातर लोग सबसे पहले पेन खरीदने के बाद अपना नाम लिखते हैं। अगर दिन में सोते समय सपना आए तो यह लाभदायक होता है, इससे रचनात्मक शक्ति में बढ़ोतरी होती है। अगर आप प्याज काटते समय चिंगम जमाते हैं तो आपकी आंखों में आंसू नहीं आते हैं।